Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे प्रतिशत के प्रश्नों की। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि सभी प्रश्न वही हैं जो एग्जाम में पूछे गए हैं। और जो दोस्तों मैं आपके लिए ट्रिक लेकर आया हूं, जो ट्रिक है दोस्तों वो ट्रिक है वन लाइनर। बात समझिए दोस्तों, जो ट्रिक मैं आपके लिए लेकर आया हूं वन लाइनर ट्रिक है, मतलब एक ही लाइन में आंसर आएगा, आपको पूरा पेपर या पूरा कॉपी भरने की कोई ज़रूरत नहीं है, एक ही लाइन में आंसर आ जाएगा, सिर्फ और सिर्फ तीन से चार सेकंड लगेंगे और आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर हुई दोस्तों बात? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है आपका, यदि ए की ऊंचाई बी की ऊंचाई से 20% कम हो तो बी की ऊंचाई ए की ऊंचाई से कितने प्रतिशत अधिक है? ये दोस्तों क्वेश्चन कह रहा है। तो यहां पर याद रखिएगा क्या कह रहा है, 20% कम की बात कर रहा है। कितने प्रतिशत? 20 प्रतिशत। तो जो प्रतिशत दिया गया है उसे लिखिए। तो 20 प्रतिशत की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है? 20 प्रतिशत की होती है 20 प्रतिशत का मतलब दोस्तों बट्टे में 100 होता है। इसे कटाएंगे 20 से कम 20, 20 पच्चीस सौ, तो ये एक बट्टे पाँच हो गया। और यहाँ पर दोस्तों किसकी बात कर रहा है? कमी की बात कर रहा है ना, कम की। जब कम की बात करेगा तो नीचे वाली संख्या में से ऊपर वाली संख्या को घटा देंगे, ठीक है। और ऊपर वाली संख्या को लिखिए ज्यों की त्यों, और पाँच में से एक को घटा दिया तो कितना बचेगा? चार बचेगा। तो आप यहाँ पर चार लिखेंगे। बात आ गई समझ में? ऊपर वाली संख्या ऐसी की ऐसी ही रखनी है, कमी की बात कर रहा है तो नीचे वाली में से ऊपर को घटा दो, पाँच में से एक गया चार। प्रतिशत पूछ रहा है ना, तो प्रतिशत के लिए क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई करेंगे, चार से सौ को कटाएंगे, पच्चीस बार में कटेगा, यही आ गया आपका आंसर, पहला ऑप्शन। तो आप देखिए ये वन लाइनर ट्रिक है, एक ही लाइन में आंसर आ गया। पूरा पेपर या पूरी कॉपी भरेंगे वो नहीं ट्रिक बताने वाला। ऐसी ट्रिक आपको चाहिए जिससे कि एक दो तीन चार सेकंड में ही आंसर आ जाए। क्लियर दोस्तों? ये ट्रिक इतनी आसान है कि आप विदाउट पेन और पेपर के भी इन प्रश्नों को कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं सभी को क्वेश्चन अच्छे तरीके से आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, यदि नीता का वेतन पायल के वेतन से 25% अधिक है तो पायल का वेतन नीता के वेतन से कितने प्रतिशत कम है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। वही लीजिए, क्या कह रहा है यहाँ पर, 25%, 25 लिख लिया। इसकी फ्रैक्शन वैल्यू दोस्तों कितनी हो जाएगी, 25% का मतलब होता है बटे में 100, 25 से काटो एक बार, 25 से काटो चार बार, एक बट्टे चार। मैंने क्या बताया, ऊपर वाली संख्या ऐसी की ऐसी ही रहने दो, अधिक की बात कर रहा है इस प्रश्न में। जब अधिक की बात करेगा तो जोड़ के लिखेंगे और कमी की बात करेगा तो घटा के लिखेंगे। अब यहाँ पर अधिक की बात कर रहा है मतलब वृद्धि की बात कर रहा है, तो चार में एक जोड़ देंगे दोस्तों कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पाँच, ठीक है। और प्रतिशत के लिए क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई। अब पाँच से यहाँ पर आप जब सौ को कटाएंगे तो कितनी बार में कटेगा, बीस बार में कटेगा, तो बीस प्रतिशत हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर। तो नीता के वेतन में कितने प्रतिशत कम है, नीता के वेतन से बीस परसेंट कम है। बी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों आपके क्वेश्चन का सही आंसर। क्लियर हुई बहुत बात। अगर यहाँ पर कमी की बात है तो नीचे वाली में से ऊपर की कम कर देंगे तब लिखेंगे। वृद्धि या अधिक की बात है तो नीचे वाली में ऊपर को जोड़ देंगे तब लिखेंगे। ऊपर वाली संख्या ऐसे की ऐसे ही रखनी है। क्लियर हुई दोस्तों बात। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, चीनी के भाव में 40% वृद्धि होने पर किसी परिवार की चीनी की वार्षिक खपत में कितने प्रतिशत कमी करनी होगी जिससे परिवार का खर्च ना बढ़े। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। यहाँ पर 40% दिया गया है तो आप 40% ले लीजिए। अब 40% की जो फ्रैक्शन वैल्यू वो क्या होती है, 40, और परसेंट का मतलब आपको पता है बटे में 100 होता है। अब इसे आप कटाएंगे तो 20 से 40 को कटाएंगे तो दो बार में, और 20 से 100 को कटाएंगे तो पाँच बार में, दो बट्टे पाँच हो गया। ऊपर वाली संख्या दोस्तों ऐसे की ऐसी ही रखनी है आपको। यहाँ पर देखिए वृद्धि की बात कर रहा है, जब वृद्धि की बात करेगा तो क्या करेंगे, नीचे वाली में ऊपर को जोड़ के लिखेंगे, पाँच में दो जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा सात। ऊपर वाली ऐसे की ऐसी रखनी है। और प्रतिशत के लिए दोस्तों क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्लियर है। अब दो का मल्टीप्लाई जब सौ से होगा तो ये कितना हो जाएगा, दो सौ हो जाएगा। बटे में दोस्तों कितना है, सात। अब सात से इसे कटा लीजिए, कितनी बार में कटेगा, ये कटेगा सात दूने का चौदह, बीस में से चौदह तक कट गया, कितना बचेगा छः, छः में एक जीरो जुड़ेगा, कितना हो जाएगा साठ, सात अट्ठे छप्पन, और साठ में से छप्पन तक कट गया तो कितना बचा दोस्तों, चार बचा, और बटे में कितना सात, तो अट्ठाईस सही चार बट्टे सात प्रतिशत ही तो आपके क्वेश्चन का सही आंसर है। अट्ठाईस सही चार बट्टे सात, बी ऑप्शन हो जाएगा आपकी क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर। तो उम्मीद करता हूँ कोई भी स्टूडेंट ऐसा नहीं होगा जिसकी समझ में नहीं आ रहा हो, सभी की समझ में दोस्तों अच्छे तरीके से आ रहा होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, चीनी का भाव 16 किलो से बढ़कर 18 किलो होने पर एक सामग्री की खपत में कितने प्रतिशत कमी कर देनी चाहिए कि खर्च ना बढ़े। क्लियर दोस्तों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ऐसे प्रश्न भी पूछे जाते हैं कि पहले का था सोलह रुपये पर केजी, बाद में हो गया अठारह रुपये पर केजी। पहले सोलह रुपये में मिल रही थी एक किलो चीनी, अब मिल रही है अठारह रुपये में, तो दो रुपये बढ़ गए।
ठीक है, लेकिन क्या कह रहा है कि हमें रुपए से तो कोई मतलब नहीं है, रुपए से हमें ये मतलब नहीं है। पहले मान लीजिए हमारा खर्च सौ रुपये में चल रहा था तो बाद में भी सौ में ही चलना चाहिए। पहले चाहे हम सौ रुपये में पाँच किलो चीनी खाते थे, अब चाहे सौ रुपये में हमें चार किलो खानी पड़े, पैसे उतने ही खर्च करने हैं, चाहे हम पाँच किलो की जगह चार किलो चीनी खा लेंगे। ये है दोस्तों क्वेश्चन। ठीक है, तो पहले कितना था दोस्तों सोलह किलो, बाद में बढ़कर कितना हो गया अट्ठारह। आप यहाँ देखेंगे सोलह से अट्ठारह हो रहा है, कितना बढ़ रहा है? आप कहेंगे सोलह से अट्ठारह हो रहा है, दो बढ़ रहा है। क्लियर है, दो कितने पर बढ़ रहा है? सोलह पर ही तो बढ़ रहा है, सोलह पर बढ़ रहा है। कटा के छोटा कर लो, दो एक कम दो, दो अट्ठे सोलह। ठीक है दोस्तों, मैंने क्या बताया कि ऊपर वाली संख्या ऐसे की ऐसे ही रहने दो, बढ़कर की बात कर रहा है मतलब वृद्धि की बात कर रहा है। जब वृद्धि की बात करेगा तो क्या करेंगे, नीचे वाली में ऊपर को जोड़ के लिखेंगे, आठ में एक जोड़ देंगे नौ हो जाएगा, प्रतिशत के लिए सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्लियर है, अब नौ से मैं इसे कटाऊंगा, दस है तो नौ एक कम नौ कटेगा, एक बचेगा दस, फिर नौ एक कम नौ, एक बचा तो एक ऊपर रखिए, नौ कहाँ जाएगा ये बटे में, तो ग्यारह सही एक बट्टे नौ प्रतिशत आपके क्वेश्चन का सही आंसर है। पहला ऑप्शन दे रखा है, यही हो जाएगा आपके प्रश्न का दोस्तों सही आंसर। बात आ गई दोस्तों समझ में, किसी को कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, चीनी के मूल्य में बारह सही एक बट्टे दो प्रतिशत, इसका मतलब है साढ़े बारह परसेंट वृद्धि होने पर एक सामग्री को इसकी खपत में कितने प्रतिशत कमी करनी चाहिए? तो एक गृहिणी को कितने प्रतिशत कमी करनी चाहिए ये पूछ रहा है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको जो दे रखा वही लिखेंगे। क्या दे रखा है? साढ़े बारह प्रतिशत। तो साढ़े बारह प्रतिशत की फ्रैक्शन वैल्यू क्या हो जाएगी? दो का मल्टीप्लाई बारह में करेंगे चौबीस, चौबीस में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा पच्चीस, और प्रतिशत का मतलब दोस्तों बटे में सौ होता है, पहले से ये दो दे रखा है, और प्रतिशत का मतलब बटे में सौ होता है तो मल्टीप्लाई सौ आ जाएगा। ऊपर कितना है पच्चीस, सौ का मल्टीप्लाई दो से करूंगा दो सौ हो जाएगा। क्लियर है। अब इसे कटाइए, पच्चीस एकम पच्चीस कटेगा और पच्चीस से दो सौ कटेगा, आठ बार में एक बट्टे आठ हो गया। ठीक है, ऊपर वाली संख्या जो है उसे ऐसे ही रहने दो। वृद्धि की जब बात कर रहा है तो नीचे में ऊपर को जोड़ देंगे, आठ में एक जोड़ देंगे नौ, और कितना आ जाएगा यहाँ पर सौ से मल्टीप्लाई आ जाएगा। जब सौ से यहाँ पर मल्टीप्लाई आ रहा है तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, नौ एक कम नौ, एक बचेगा दस, नौ एक कम नौ, एक बचेगा तो एक को ऊपर रखिए, नौ नीचे आ जाएगा, ग्यारह सही एक बट्टे नौ प्रतिशत आपका आंसर हो जाएगा। बात आएगी दोस्तों समझ में, तो इसमें बिल्कुल भी कुछ भी अलग नहीं है। ट्रिक आपकी समझ में जब आ गई है तो मैंने क्या बताया, ट्रिक कैसी है, वन लाइनर, एक ही लाइन में आंसर आ जाएगा। पूरा पेपर पूरा कॉपी भरने की जरूरत नहीं है, समय खर्च करने की जरूरत नहीं है, टाइम सेविंग ट्रिक है। ठीक है, टाइम सेविंग ट्रिक बता रहा हूं आपको। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु पर 10% कम कर देने पर कुल राजस्व अपरिवर्तित रहता है, इस वस्तु के उपभोग में कितने प्रतिशत वृद्धि हुई? कितना रेट दे रखा है? 10 प्रतिशत का 10 लिखेंगे। 10 प्रतिशत का मतलब बटे में 100, 10 एकम 10, 10 से कटेगा 10 बार में एक बट्टे दस। ऊपर वाली संख्या जो है उसे ऐसे की ही ऐसे रहने दो। कमी की बात कर रहा है तो 10 में से एक को घटा के लिखेंगे 9, और प्रतिशत का मतलब क्या हो जाएगा? 100 से मल्टीप्लाई। क्लियर है? तो आपका आंसर वही आ जाएगा जो पहले आया था, नौ एक कम नौ, नौ एक कम नौ, एक बचेगा एक ऊपर बटे में नौ, तो ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत आपके प्रश्न का दोस्तों सही आंसर है, पहला ऑप्शन। कुछ भी अलग नहीं है दोस्तों, ट्रिक आपकी जब समझ में आ गई है तो 4 या 5 सेकंड लगेंगे इस क्वेश्चन का आंसर देने में आपको। ठीक है दोस्तों, अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, किसी वस्तु के मूल्य में 20% कटौती कर दी गई, इसे पूर्व मूल्य पर लाने हेतु कितने प्रतिशत वृद्धि करनी होगी? 20% की बात कर रहा है दोस्तों, 20% लिखिए। 20% का मतलब बटे में 100, 20 से एक बार में कटेगा, 20 से 5 बार में कटेगा, एक बट्टे पाँच हो गया। तो ऊपर वाली संख्या ऐसे ही रहने दीजिए। कटौती की बात कर रहा है मतलब कमी की बात कर रहा है, तो कमी की बात करेगा तो कम करेंगे, 5 में से एक कम कर देंगे 4, और प्रतिशत के लिए 100 से मल्टीप्लाई, 4 से 100 कटेगा 25 बार में, इसका मतलब 25% आपका क्या हो गया, आंसर हो गया 25% सी ऑप्शन क्या हो गया दोस्तों आपके क्वेश्चन का सही आंसर हो गया। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु पर दलाली की दर 4% से बढ़कर 5% होने पर एक दलाल की आय अपरिवर्तित रही, उसके व्यापार में कितने प्रतिशत कमी आई? पहले कितना था 4, 4 से बढ़कर कितना हुआ 5, कितने की वृद्धि हो रही है, 4 से 5 हो रही है, 1 की वृद्धि, कितने पर, 4 पर। क्लियर दोस्तों, 1 की वृद्धि हो रही है, कितने पर हो रही है, 4 पर हो रही है। तो मैंने क्या बताया, ऊपर वाली संख्या को तो ऐसे के ऐसे ही रखेंगे, बढ़कर की बात कर रहा मतलब वृद्धि की बात कर रहा है, तो नीचे वाली में ऊपर को जोड़ देंगे, जब वृद्धि की बात कर रहा है तो जोड़ देंगे, कमी की बात करता है तो घटा देते हैं, तो 4 में 1 जोड़ेंगे दोस्तों 5, और 100 से क्या होगा मल्टीप्लाई। अब 5 से यहाँ पर 100 तो 20 बार में कट जाएगा, तो यही तो आपका आंसर हो गया 20%, पहला ऑप्शन। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों सभी को क्वेश्चन बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।